हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI Foundation Classes में। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा COPA trade theory का चैप्टर नंबर सिक्स से लेकर चैप्टर नंबर टेन तक के सभी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर। जितने भी स्टूडेंट COPA trade से हैं वो अपने CBT exam की शानदार तैयारी करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा। दोस्तों आप सभी से मैं कहना चाहूँगा कि यदि आप लोगों ने जो एक से पाँच चैप्टर तक के क्वेश्चन आंसर्स का मैंने वीडियो बनाया है अगर वो अभी तक नहीं देखा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे जो है मैंने उस वीडियो की लिंक जो है वो डाल रखी है। उस लिंक पे जाकर आप लोग जो है एक से पाँच तक के जो चैप्टर्स का वीडियो क्लास मैंने अपलोड कर रखा है वो आप लोग देख सकते हो। तो ठीक है स्टूडेंट्स, अभी स्टार्ट करते हैं chapter number six. Chapter number six का जो नाम है वो है आपका spreadsheet application. Spreadsheet application. तो इस चैप्टर का ये फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पे है। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नो आर्ग्यूमेंट फंक्शन है? नो आर्ग्यूमेंट फंक्शन निम्न में से कौन सा है? तो गाइस फर्स्ट ऑप्शन जो है, ऑप्शन ए जो है वही इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में देखो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आरोही ए जेड या अवरोही जेड ए क्रम में डेटा का अरेंजमेंट को खालिस्तान कहा जाता है। ए टू जेड या फिर जेड टू ए जो अरेंजमेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? उसे हम कहते हैं सॉर्टिंग। क्या कहते हैं? सॉर्टिंग। ए टू जेड या फिर जेड टू ए, इसको बोलते हैं सॉर्टिंग। ठीक है, next question, M S Excel में dialogue box, M S Excel में डायलॉग बॉक्स के रूप में सेव करने के लिए किस फंक्शन की का प्रयोग करते हैं? कौन सी फंक्शन की का हम यूज़ करते हैं एम एस एक्सेल में डायलॉग बॉक्स के रूप में सेव करने के लिए? तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं एफ ट्वेल्व की का। ठीक है, कौन सी शॉर्टकट की का हम यूज़ करते हैं? एफ ट्वेल्व की का जो है हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार्ट का प्रकार जो डेटा प्रदर्शित करता है और समय के साथ बदलता है और विभिन्न आइटम्स की तुलना करता है उसे हम कहते हैं गाइस कॉलम चार्ट। क्या कहते हैं? Column chart. तो इसके बाद में स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, M S Excel two zero zero seven to two zero one six में बनाई गई फाइलों का एक्सटेंशन क्या होगा? दो हज़ार सात से दो हज़ार सोलह में बनाई गई जो फाइलों का एक्सटेंशन है उसे हम क्या कहेंगे गाइस? उसे हम कहेंगे option B dot X L S X. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सेल में कौन सा दृश्य पृष्ठों को ठीक वैसे ही प्रदर्शित करता है जैसे प्रिंटेड होने पर दिखाई देते हैं? तो गाइज उसे हम बोलते हैं पेज लेआउट व्यू। कौन सा view? Page layout view. Option D इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में, एम एस एक्सेल में चार्ट कैसे इंसर्ट करें। एम एस एक्सेल में जो चार्ट है उसको इंसर्ट करने के लिए हम सिंपल सा जो है इंसर्ट टैब पे क्लिक करते हैं। तो इंसर्ट टैब चार्ट जो है इसका यूज़ करके हम एम एस एक्सेल में चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैप्स में सेल टेक्स्ट को कन्वर्ट करने के लिए किस कमांड का उपयोग करते हैं। कैप्स में सेल टेक्स्ट को कन्वर्ट करने के लिए कौन सी कमांड का हम यूज़ करते हैं, कौन सी कमांड का यूज़ करते हैं, इक्वल टू, फिर उसके बाद में अपर, फिर ब्रैकेट, ठीक है, स्मॉल ब्रैकेट। तो ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, इसके बाद में एक्सेल वर्कशीट में छिपे सूत्र बार को सम्मिलित करने के लिए ऑपरेशन के किस क्रम को उपयोग किया जाता है। तो उसके लिए हम यूज करते हैं व्यू, उसके बाद में शो हाइड और उसके बाद में फॉर्मूला बार। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2010 में पंक्तियों की अधिकतम सीमा क्या होगी। जो एम एस एक्सेल है 2010 उसमें पंक्तियों की मैक्सिमम जो संख्या है वो कितनी हो सकती है। तो गाइज वो हो सकती है 1048576, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, अगर आप इसको काउंटिंग करोगे मैथ्स के अंदर तो ये हो जाएगा इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। मैथ्स में काउंटिंग करोगे तो दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर, दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, data validation is use in. Data validation का प्रयोग खालिस्तान में किया जाता है, कहाँ करते हैं, एम एस एक्सेल में। कोशिकाओं का नाम कैसे दिया जाता है, अरे यार कोशिका नहीं एक्चुअल में सेल, अब ये सेल को क्या है गूगल ट्रांसलेशन है यहाँ पे, इसीलिए कोशिका लिख दिया, ठीक है। बाकी वैसे भी हम जनरली यहाँ पे कोशिका कह सकते हैं, बाकी कंप्यूटर की लैंग्वेज में सेल ही कहो इसे, ठीक है। सेल जो कोशिका का नाम है कैसे दिया जाता है, कैसे देते हैं, अल्फा न्यूमेरिकली। अल्फा न्यूमेरिकली आप सभी को पता है, जैसे पहली कोशिका तो ए है ना, या फिर बी सी डी, ठीक है, वन फोर ऐसे यहाँ लगा देते हैं। तो वो जो है अपना अल्फा न्यूमेरिकली अल्फाबेटिकली जो है हम कोशिकाओं को नाम देते हैं, जो सेल्स होती है जहाँ पे रो और कॉलम एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाइल प्रकार की पहचान करें। फाइल प्रकार की पहचान करें, रोल नंबर, नाम, थ्योरी, प्रैक्टिकल। फिर Ram eight seven nine zero two है, शाम, ठीक है, अड़सठ अट्ठासी, विजय नाइन ए नाइन एट। तो ये जो है गाइज ये क्या है, सी एस वी, क्या है, C S V, right answer हो जाएगा ऑप्शन सी। निम्न में से कौन सा पिवोट टेबल फील्ड्स लिस्ट में से एक बॉक्स नहीं है, कौन सा नहीं है, पहला कॉलम लेबल्स है, रिपोर्ट फिल्टर है, वैल्यूज है, फॉर्मूलाज, ये नहीं है, कौन सा नहीं है, ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा रिबन मेन्यू कमांड के पेज सेटअप ग्रुपिंग को प्रदर्शित करता है? कौन सा रिबन मेन्यू कमांड के पेज सेटअप को ग्रुपिंग करता है? कौन करता है ग्रुपिंग? पेज लेआउट, ठीक है, पेज लेआउट जो है ग्रुपिंग करता है। Page setup, page setup grouping को, पेज सेटअप ग्रुपिंग को कौन करता है? Page layout. Next question है, एम एस एक्सेल में किस टैब का उपयोग किसी कार्यपत्रक की डेटा सूची में रखे गए डेटा को आयात, क्वेरी, आउटलाइन करने के करने और घटाने के लिए किया जाता है? तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं डेटा, ठीक है, किसका यूज़ करेंगे? डेटा का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है बार डायग्राम क्रिएट करने के लिए आप किसका चयन करेंगे? बार डायग्राम क्रिएट करने के लिए जो है हम चयन करेंगे इंसर्ट एंड चार्ट, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पिवट टेबल चार्ट हाइपरलिंक्स को स्प्रेडशीट में शामिल करने के लिए किस टैब का, किस टैब का यूज करते हैं? इंसर्ट टैब का। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में किस प्रकार के चार्ट का उपयोग नहीं किया जा सकता? एम एस एक्सेल में किस प्रकार के चार्ट का उपयोग नहीं किया जाता है? किस प्रकार के सर्किल चार्ट का हम यूज नहीं करते। एम एस एक्सेल में किस विकल्प का उपयोग किसी विशेष कॉलम की कंटेंट के आधार पर पंक्तियों को पुनर्व्यवस्थित करने के लिए किया जाता है? किसके लिए करते हैं हम? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा सॉर्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में आप उस चार्ट को क्या कहते हैं जो यह अनुपात दिखाता है कि एक या अधिक डेटा तत्व दूसरे डेटा तत्व से कैसे संबंधित है? आप उस चार्ट को क्या कहते हैं जो यह अनुपात दिखाता है कि एक या अधिक डेटा तत्व दूसरे डेटा तत्व से कैसे संबंधित है? तो गाइज उसे हम पाई चार्ट के द्वारा दर्शाते हैं। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा एक्सेल 2010 में इक्वल चिन्ह के साथ शुरू हुआ? कौन? अरे यार ये तो आप सभी को पता है, इक्वल चिन्ह जो है उसके साथ शुरू होता है फॉर्मूला। कौन होता है? Formula, option D right answer. Next question है कल्पना करें कि आपके पास प्रिंट करने के लिए एक स्प्रेडशीट है। क्या है भाई आपके पास में? स्प्रेडशीट है। आप चाहते हैं कि सभी कॉलम प्रदर्शित होने के लिए आवश्यक रूप से एक पृष्ठ पर सभी कॉलम फिट हो। कौन सा मेथड सबसे अच्छा है? कौन सा मेथड होगा सबसे अच्छा? गाइस पेज लेआउट टैब पर चौड़ाई को एक पेज सेट, पेज पर सेट करें। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में एम एस एक्सेल में कौन सा विकल्प कुछ शर्तों को पूरा करने वाली पंक्तियों को प्रदर्शित करने के लिए उपयोग किया जाता है? एम एस एक्सेल में कौन सा विकल्प कुछ शर्तों को पूरा करने वाली पंक्तियों को प्रदर्शित करने के लिए उपयोग किया जाता है? कौन सा करते हैं गाइस? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिल्टर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कौन सा डायलॉग बॉक्स पिवोट टेबल में फील्ड नाम बदलने की अनुमति देता है? कौन सा डायलॉग बॉक्स पिवोट टेबल में फील्ड नाम बदलने की अनुमति देता है? तो राइट आंसर हो जाएगा option A field setting. Field setting जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से छह जो सिक्स नंबर का चैप्टर था वो कंप्लीट। अब हम बढ़ रहे हैं स्टूडेंट सेवन चैप्टर की ओर। तो गाइस सेवन चैप्टर का फर्स्ट क्वेश्चन अपनी स्क्रीन पे है।
पावर पॉइंट में एक खाली स्लाइड में डोटेड एरिया को कहा जाता है। डोटेड एरिया को हम कहते हैं प्लेस होल्डर। क्या कहते हैं students? Place holder. Next question है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का फाइल एक्सटेंशन क्या है? माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का फाइल एक्सटेंशन जो है वो आप सभी को पता होगा, डॉट पी पी टी एक्स होता है माइक्रोसॉफ्ट का power point file extension. Next question है, एम एस पावर पॉइंट में निम्न में से कौन सा प्रेजेंटेशन व्यू विकल्प प्रेजेंटेशन के सभी स्लाइड्स के थंबनेल को आसानी से व्यवस्थित करने के लिए दिखता है? कौन सा व्यू दिखता है गाइस? वहां पे हमें दिखता है slide sorter view, slide sorter view, option C right answer होगा। पावर पॉइंट में थीम्स किस टैब के अंतर्गत पाई जाती है? पावर पॉइंट में थीम्स जो है वो किस टैब के अंतर्गत पाई जाती है? तो वो डिजाइन टैब के अंतर्गत पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगल पेज पर चार स्लाइड प्रिंट करने के लिए किस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है? सिंगल पेज पर चार स्लाइड प्रिंट करने के लिए किस ऑप्शन का प्रयोग किया जाता है? कौन से प्रिंट का उपयोग करते हैं गाइज? वहाँ पे हम करते हैं हैंड्स आउट का, ठीक है। किसका यूज करते हैं? हैंड्स आउट का, ठीक है। हैंड्स आउट्स का जो है हम यूज करते हैं, right answer option A. Next question है, पावर पॉइंट 2010 में बैक स्टेज व्यू में कितने पेन है? पावर पॉइंट 2010 में बैक स्टेज व्यू में कितने में ये कितने पेन है, कितने पेन होते हैं गाइस? वहां पे पेन होते हैं तीन। कितने? तीन। ये क्वेश्चन पिछली बार भी जो है ITI के मेन एग्जाम में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, स्लाइड में ब्लॉक एरो डालने के लिए, स्लाइड में ब्लॉक एरो डालने के लिए उपयोग किए जाने वाले टेब का नाम क्या है? उसका वो, उस टेब का नाम होता है इंसर्ट टेब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आप करंट प्रेजेंटेशन में अन्य प्रेजेंटेशन से कुछ स्लाइड सम्मिलित करना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा गाइस? बहुत ईजी है। होम टैब पे जाओ, under slide, new slide, reuse slide, reuse slide, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट किस प्रकार का सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है? पावर पॉइंट जो है किस प्रकार का, काफी बार ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि पावर पॉइंट किस प्रकार का सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है। तो पावर पॉइंट जो है वो होता है आपका प्रेजेंटेशन ग्राफिक्स, प्रस्तुति ग्राफिक्स, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में text item, chart, sound, video इत्यादि कौन से आइटम है? पावर पॉइंट में text item, chart, sound, video इत्यादि कौन से आइटम है? कौन से आइटम है गाइस? स्लाइड्स है। कौन से हैं? स्लाइड्स। ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में स्वचालित रूप से प्रस्तुति बनाने के लिए किस विकल्प का उपयोग किया जाता है? पावर पॉइंट में स्वचालित रूप से प्रस्तुति बनाने के लिए किस विकल्प का, स्वचालित मतलब ऑटोमेटिकली चले तो उसे ऑटो कंटेंट विजार्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? Auto content wizard. Option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विकल्प संवाद बॉक्स के माध्यम से निर्मित डिजाइन प्रदान करता है? निर्मित डिजाइन कौन सा प्रदान करता है? टेम्पलेट। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लाइड शो के दौरान लेजर पॉइंट दिखाने के लिए की के किस संयोजन का उपयोग किया जाता है? की के किस संयोजन का उपयोग किया जाता है? कौन सी संयोजन का? गाइस राइट आंसर हो जाएगा control plus left mouse button, control plus left mouse button. Next question है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को रोकने के लिए किस की का उपयोग किया जाता है? रोकने के लिए हम जो है एस्केप की का यूज करते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएस प्रेजेंटेशन में स्लाइड्स को एमएस प्रेजेंटेशन में स्लाइड को प्रिंट करने के लिए किस और स्लाइड को प्रिंट करने के लिए हम यूज करते हैं कंट्रोल प्लस पी का, ये तो सभी को पता है, प्रिंट करने के लिए control plus P. Next question है, स्लाइड में पाठ पर विभिन्न प्रभावों को लागू करने के लिए किस मेनू का उपयोग किया जाता है? विभिन्न प्रभावों को लागू करने के लिए कौन से मेनू का हम यूज करते हैं? एनिमा एनिमेशन में मेनू का, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट क्या है? माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट क्या है? गाइस माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट जो है एक प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ओपन ऑफिस में इस एप्लीकेशन का उपयोग करके ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंटेशन की तैयारी की जा सकती है। किसका यूज करके? गाइस ऑप्शन डी इम्प्रेस का यूज करके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पावर पॉइंट में इनमें से कौन सा पावर पॉइंट में स्लाइड्स के डिफॉल्ट रूप में page setup orientation, page setup orientation कौन सा होता है डिफॉल्ट के रूप में? डिफॉल्ट में लैंडस्केप ही होता है गाइस, डिफॉल्ट बाय डिफॉल्ट जो है लैंडस्केप, राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा उपकरण उपयोगकर्ता को स्लाइड के लिए अलग लेआउट का चयन करने की अनुमति देता है? कौन सा उपकरण उपयोगकर्ता को स्लाइड के लिए अलग लेआउट का चयन करने की अनुमति देता है? कौन देता है? स्लाइड लेआउट। गाइस उसको बोलते हैं हम स्लाइड लेआउट। राइट आंसर हो गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट प्रस्तुति को चलाने के लिए किस फंक्शन की का उपयोग किया जाता है? पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को चलाने के लिए किस फंक्शन की का यूज करते हैं? तो उसके लिए हम यूज करते हैं एफ फाइव का। किसका यूज करते हैं? एफ फाइव का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में कौन सा संवाद बॉक्स समय की अवधि में स्वचालित रूप से स्लाइड बदलने की अनुमति देता है? स्वचालित रूप से स्लाइड बदलने की अनुमति कौन देता है गाइस? स्लाइड स्थानांतरण। कौन देता है? स्लाइड स्थानांतरण। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रस्तुति में त्वरित एनिमेशन जोड़ने के लिए, मतलब फटाफट एनिमेशन, त्वरित, ठीक है, एनिमेशन जोड़ने के लिए किस बटन का उपयोग किया जाता है और इंटरैक्टिव प्रस्तुति में मदद करता है? कौन से बटन का? एक्शन बटन का। किसका? एक्शन बटन का। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। एमएस पावर पॉइंट में कौन सा डायलॉग बॉक्स एक समय अवधि में स्लाइड को स्वचालित रूप से बदलने की अनुमति देता है? तो गाइस वो तो आप सभी को पता है, स्लाइड ट्रांजिशन होता है। कौन होता है? Slide transition.
नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में पावर पॉइंट में किस आइटम, ग्राफिक्स, चार्ट, ध्वनि, वीडियो में टेक्स्ट आदि शामिल है? किसमें शामिल है? ऑप्शन बी स्लाइड्स में, ठीक है। किसमें? स्लाइड्स में। स्लाइड्स में आपको ग्राफिक्स, चार्ट, ध्वनि, वीडियो आदि सब चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है। स्लाइड्स ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। इस तरीके से सेवन चैप्टर कंप्लीट। अब हम बढ़ेंगे एट चैप्टर की ओर। एट चैप्टर का नाम है database concept, queries and joins and functions, ठीक है। तो स्टूडेंट्स एट चैप्टर का फर्स्ट क्वेश्चन अपनी स्क्रीन पे है। फर्स्ट क्वेश्चन है, स्थायित्व सुनिश्चित करने के लिए निम्न में से कौन सी प्रणाली जिम्मेदार है? गाइस इंग्लिश में अगर हम क्वेश्चन पढ़े तो which of the following system is responsible for ensuring durability. Durability के लिए कौन सा सिस्टम जो है वो रेस्पॉन्सिबल? तो गाइस रिकवरी सिस्टम। कौन सा सिस्टम? Recovery system. विशेषता शब्द किसी टेबल के खाली स्थान को संदर्भित करता है, विशेषता टेबल कॉलम को संदर्भित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, ऊपर दी गई प्रतिक्रिया को कॉल करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाएगा? तो यार ये क्वेश्चन तो थोड़ा सा आप लोग खुद से कर लेना, ठीक है। राइट आंसर इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, डेटाबेस खालिस्तान जो डेटाबेस का लॉजिकल डिजाइन है और डेटाबेस खालिस्तान जो किसी दिए गए समय में डेटाबेस में डेटा का स्नैपचैट है। तो गाइस यहाँ पे schema and instance, schema and schema, ठीक है, स्कीमा, स्कीमा एंड इंस्टेंस है, इंस्टेंस, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से टीसीएल कमांड है? कौन से टीसीएल कमांड है? निम्न में से कौन से टीसीएल कमांड है? तो राइट आंसर हो जाएगा option A, commit and roll back, commit and roll back. Next question है, कमांड स्टेटमेंट का फॉर्मेट, कमांड स्टेटमेंट का फॉर्मेट खालिस्तान है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में, निम्न में से कौन सा इफ स्टेटमेंट के लिए सही प्रारूप है? इफ स्टेटमेंट के लिए कौन सा सही प्रारूप है? गाइज इफ स्टेटमेंट के लिए जो है if Boolean expression then statement और compound statement else if Boolean expression then statement और कंपाउंड स्टेटमेंट एल्स स्टेटमेंट्स और कंपाउंड स्टेटमेंट एंड इफ. तो ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन पूरा है, किसी प्रक्रिया में, किसी प्रक्रिया में प्रविष्ट को इनपुट करने और एक वेरिएबल में परिणाम देने के लिए निम्न में से किसका उपयोग करते हैं? किसका उपयोग करते हैं? इन एंड आउट का, इन एंड आउट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बड़े डेटाबेस में विशेषताओं को प्रस्तुत करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? सबसे अच्छा तरीका है ऑप्शन बी, कॉन्सेटेंशन, ठीक है, जोड़ना, कॉन्सेटेंशन, ठीक है, कॉन्सेटेनेशन, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है डीएमएल का पूर्ण रूप। डीएमएल का फुल फॉर्म जो है वो पूछा गया है और डीएमएल का फुल फॉर्म होता है students data manipulation language. Data manipulation language option B में है यहाँ पे, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्य की सिंगल, कार्य की सिंगल, सिंगल नहीं आ रही, सिंगल है, कार्य की सिंगल लॉजिकल यूनिट बनाने वाले संचालन के संग्रह को खालिस्तान कहा जाता है। क्या कहेंगे उसे हम कहते हैं ट्रांसैक्शन। क्या कहते हैं? ट्रांसैक्शन। ऑप्शन बी डी जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है declare out of classroom seats condition, declare exit handler for out of classroom seat begin sequence of statement and उपरोक्त कथनों का उपयोग खालिस्तान के लिए किया जाता है। इन सभी कथनों का उपयोग जो है हम करते हैं handling exception, handling exception, option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एसक्यूएल में निम्न कथन कर क्या करता है? एसक्यूएल में निम्न कथन क्या करता है? ड्रॉप टेबल स्टूडेंट, ठीक है, तो निम्न कथन क्या करेगा गाइस? ये करेगा विद्यार्थी नामक टेबल को हटा देता है। Drop table student, drop table तो जो भी टेबल, टेबल है स्टूडेंट की उसको क्या कर देगा? हटा देगा, विद्यार्थी नामक टेबल को हटा देगा। आफ्टर टेबल स्टूडेंट ऐड निम्न कौन स्निपेट क्या करता है? ये जो है ना, ये स्निपेट क्या करेगा, क्या करेगा गाइस? ये करेगा छात्र तालिका में एड्रेस नामक का एक कॉलम जोड़ता है। एड्रेस यहाँ पे बोल रहा है ना एड्रेस, तो एड्रेस जो है एड्रेस नामक तालिका कॉलम को जो है ये जोड़ देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओरेकल टेबल की संरचना प्राप्त करने के लिए उपयोग करने योग्य कमांड है। ओरेकल टेबल की संरचना प्राप्त करने के लिए जो है हम यूज करेंगे डिस्क्राइब टेबल नेम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फंक्शन विभाग बनाए, काउंट डिपार्टमेंट अंडरस्कोर नेम वाचर, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है। और उपरोक्त कथन में त्रुटि ज्ञात करना है आपको, इस कथन में त्रुटि ज्ञात करना है। तो गाइस इस कथन में जो त्रुटि है वो हो जाएगी return type missing, return type जो है वो इसमें मिसिंग हो रखा है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, एक डोमेन परमाणु है यदि डोमेन के तत्वों को खालिस्तान इकाइयां माना जाता है, अभाज्य, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी विशेषता के प्रत्येक मान के लिए एक कॉलम वाले विभाग वर्ष संबंध जैसे अभ्यावेदन को खालिस्तान कहा जाता है। इनका व्यापक रूप से स्प्रेडशीट और रिपोर्ट और डेटा विश्लेषण टूल में उपयोग किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा क्रॉस टेब। क्या हो जाएगा right answer? Cross tab. Next question है निम्न में से कौन सा डेटाबेस का एक प्रकार नहीं है। डेटाबेस का कौन सा प्रकार नहीं है? श्रेणीबद्ध तो है, नेटवर्क भी है, विपरीत भी है, विकेंद्र डिसेंट्रलाइज विकेंद्रीकृत जो है वो नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है डीडीएल कमांड के बारे में निम्न में से कौन सा ट्रू है? डीडीएल कमांड के लिए कौन सा ट्रू है गाइस? तो ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर होगा, with DDL command any structural changes can be made to the table including creation, deletion and alteration. तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, ऑप्शन सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, इसके बाद में संबंधों के टुपल्स क्रम को क्रम में क्रम के हो सकते हैं। तो गाइस कौन से एनी क्रम के, किसी भी क्रम के हो सकते हैं। विद्यमान दृश्य पर हमारी क्वेरी को सफलतापूर्वक निष्पादित करने की क्रिया क्या निष्पादित करने की क्या आवश्यकता है? तो निष्पादित करने की आवश्यकता we must have select privilege on the view, right answer हो जाएगा ऑप्शन डी। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है डीडीएल का फुल फॉर्म। अभी आया था डीडीएल का फुल फॉर्म जो है वो होता है गाइस डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज, ठीक है, डीडीएल का फुल फॉर्म होता है data definition language. Next question है आइसोलेशन में अनुवाद का निष्पादन डेटाबेस के खालिस्तान को संरक्षित करता है, खालिस्तान को संरक्षित करता है, कंसिस्टेंसी स्थिरता, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी संबंध की प्रत्येक विशेषता के लिए, किसी संबंध की प्रत्येक विशेषता के लिए अनुपात अनुमत मानों का एक सेट होता है जिसे उस विशेषता का खालिस्तान कहा जाता है। क्या कहते हैं? डोमेन। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? डोमेन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब एट चैप्टर अपना कंप्लीट है, इसके बाद में हम बढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स नाइन चैप्टर की ओर। नाइन चैप्टर का नाम है network communicating and internet concepts. तो गाइस नाइन चैप्टर का फर्स्ट क्वेश्चन अपने सामने, वेन के लिए कौन सा उदाहरण है? वेन के लिए कौन सा उदाहरण है? इथरनेट, ठीक है, वेन के लिए कौन सा उदाहरण है? इथरनेट। नेक्स्ट है एडीएसएल का पूर्ण रूप क्या है? एडीएसएल का फुल फुल फॉर्म है guys asymmetrical digital subscriber line, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा केबल, निम्न में से कौन सा केबल लाइट वेव्स के रूप में मैसेज प्रसारित करता है? लाइट वेव्स के रूप में ऑप्टिकल फाइबर जो है वो इसका राइट आंसर होगा। मॉड्यूलेशन डिमॉड्यूलेशन के लिए किस डिवाइस का उपयोग करते हैं, किसका यूज करते हैं? मोडियम का यूज करते हैं मॉड्यूलेशन और डिमॉड्यूलेशन के लिए। इसके बाद में स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रॉक्सी सर्वर के लिए किस सर्वर लोड को कम करता है? प्रॉक्सी सर्वर किस सर्वर लोड को कम करता है? कौन से सर्वर लोड को कम करेगा गाइस? ओरिजिनल सर्वर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस प्रकार का नेटवर्क कनेक्शन दस केमी से हज़ार केमी क्षेत्र को कवर करता है? दस से हज़ार केमी के बीच के लिए जो है वेन का ही हम यूज करते हैं, wide area network. Next question है वॉइस ओवर आईपी में एसआईपी का पूर्ण रूप क्या है? वॉइस ओवर आईपी के लिए बोल रहा है कि एसआईपी का फुल फॉर्म क्या है? एसआईपी का फुल फॉर्म होता है guys session initiation protocol. Next question है आपका निम्न में से कौन महत्वपूर्ण डोमेन नाम है? कौन सा महत्वपूर्ण डोमेन नाम है? तो गाइस ये आ जाएगा right answer W W W dot NIMI dot G O V dot in, ठीक है, राइट आंसर हो गया अपना ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में ट्विस्टेड पेयर वायर को एक्सियल Cable, optical fibre cable Khalistan के उदाहरण है। किसके उदाहरण है गाइस? वायर्ड मीडिया के। किसके उदाहरण है? वायर्ड मीडिया के। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। इंटरनेट की तुलना में इंट्रानेट का मुख्य लाभ क्या है? इंटरनेट की तुलना में इंट्रानेट का मुख्य लाभ है option C safe. Option C इसका राइट आंसर हो जाएगा सेफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा डिवाइस डेटा लिंक लेयर के साथ कई नेटवर्क सेगमेंट को जोड़ता है? कई नेटवर्क सेगमेंट को जोड़ता है, कौन सा डिवाइस होता है? वो कौन सा डिवाइस होता है गाइस? ब्रिज होता है, ठीक है। कौन सा device device data link layer को एक साथ कई नेटवर्क सेगमेंट को जोड़ता है, ठीक है, कौन सा आ जाएगा? ब्रिज आ जाएगा, ठीक है। एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? एच टी टी पी का फुल फॉर्म होता है guys hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol. Option C इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिवाइस और इंटरनेट से कनेक्ट होने के होने वाले नेटवर्क के बीच किस प्रकार का फायरवॉल कनेक्ट हुआ है? किस प्रकार का फायरवॉल कनेक्ट हुआ है गाइस? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा हार्डवेयर फायरवॉल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आक्रमण फायरवॉल द्वारा सुरक्षा करता है? कौन सा आक्रमण फायरवॉल द्वारा सुरक्षित करता है? कौन सा आक्रमण फायरवॉल द्वारा सुरक्षित करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा denial of service. Option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रेणी फाइव यूटीपी केबल में तारों के कितने जोड़े होते हैं? तारों के कितने जोड़े होते हैं? कितने होते हैं भाई? ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the long form of email? Email का फुल फॉर्म क्या है यार? सबको पता है, ईमेल का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायर्ड इक्विवेलेंट प्राइवेसी क्या है? वायर्ड इक्विवेलेंट प्राइवेसी क्या है? वायर्ड इक्विवेलेंट प्राइवेसी क्या है? तो गाइस ये होती है वायरलेस नेटवर्क के लिए सुरक्षा एल्गोरिदम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या है? डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म होता है गाइस वर्ल्ड वाइड वेब। कौन से ऑप्शन में? डी ऑप्शन में है world wide web. Next question है, क्लास ए के लिए डिफ़ॉल्ट नेटवर्क मास्क क्या है? क्लास ए के लिए पूछ रहा है डिफ़ॉल्ट नेटवर्क मास्क कौन सा है? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा दो सौ पचपन dot zero dot zero dot zero, ठीक है। What is the full form of I P? I P का फुल फॉर्म देखो काफ़ी बार पूछा गया, आईपी का full form internet protocol. Option C इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल नियमों को परिभाषित करता है? कौन सा पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल नियमों को, कौन सा पैकेट होता है गाइस? होता है एक्सेस कंट्रोल लिस्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, video conferencing, video streaming, live chat, web आधारित पाठ्यक्रमों के लिए किसकी आवश्यकता होती है? ऑनलाइन डेवलपमेंट की, ऑनलाइन विकास की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एन का पूर्ण रूप वाइड एरिया नेटवर्क होता है। क्या होता है? Wide area network. Wide area network कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन ए में लिखा wide area network. Next question है, टीसीपी का फुल फॉर्म। तो टीसीपी का फुल फॉर्म होता है स्टूडेंट्स, टीसीपी का फुल फॉर्म होता है transmission control protocol. First option में नहीं है, सेकंड में भी नहीं है, थर्ड फोर्थ में है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल।
ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेटवर्क में विभिन्न प्रकार के उपकरणों को जोड़ने के लिए किस प्रकार का केबल? नेटवर्क में विभिन्न उपकरणों को जोड़ने के लिए किस प्रकार का केबल? किस प्रकार का cable? Street cable. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रीट केबल, ठीक है। कौन सा केबल? स्ट्रीट केबल, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से नाइन्थ चैप्टर कंप्लीट। अब हम बढ़ेंगे टेंथ चैप्टर की ओर, और टेंथ चैप्टर का नाम है वेब डिजाइन कंसेप्ट। तो स्टूडेंट्स चैप्टर नंबर टेन का फर्स्ट क्वेश्चन अपने सामने है, वेब पते का दूसरा नाम क्या है? वेब पते का दूसरा नाम तो यूआरएल होता है, ठीक है। वेब पते का दूसरा नाम यूआरएल होता है, ऑप्शन है इसका राइट आंसर होगा। किसी एलिमेंट की बैकग्राउंड इमेज सेट करने के लिए निम्न में से किस सीएसएस प्रॉपर्टी का उपयोग किया जाता है? कौन सी सीएसएस प्रॉपर्टी का यूज करते हैं? क्या बोल रहा है? एलिमेंट बैकग्राउंड इमेज सेट करने के लिए। तो गाइज वहां पे हम यूज करते हैं बैकग्राउंड इमेज का ही, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी वेब भाषा एच टी एम एल तत्वों पर अधिक नियंत्रण देती है और वेब सर्वर पर वापस आए बिना उन्हें किसी भी समय बदलने की अनुमति देती है? तो गाइस वो होता है डी एच टी एम एल। कौन होता है वो? D H T M L. Next question है, इनमें से कौन सा एक मुक्त वर्डप्रेस डोमेन नाम है जो वर्डप्रेस डॉट कॉम उपयोगकर्ताओं को प्रदान किया जाता है? गाइस राइट आंसर हो जाएगा option C, you site dot WordPress dot com, ठीक है। इसके बाद में बढ़ते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेबल में टैग का क्या उपयोग है? टेबल में टैग का उपयोग होता है गाइस टेबल डेटा। क्या होता है? टेबल डेटा। राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेब होस्टिंग सर्वर को वेब पेज प्रकाशित करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? किसका उपयोग करते हैं स्टूडेंट्स? हम यूज करते हैं कॉम्पोजर का, ठीक है, कॉम्पोजर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रूपल में नोड क्या है? ड्रूपल में नोड क्या है ये पूछा गया है। तो गाइस ड्रूपल में एक नोड इंडिविजुअल कंटेंट का कोई भी भाग होता है, जैसे कोई पेज, पोल, आर्टिकल आदि। तो राइट आंसर हो गया ऑप्शन ए। वे पृष्ठ जिन्हें संशोधित नहीं किया जा सकता उसे क्या कहते हैं? वो सभी पृष्ठ जिन्हें संशोधित नहीं कर सकते, जिनको मॉडिफाइड नहीं कर सकते, उन्हें हम कहते हैं स्टैटिक। क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? स्टैटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि वीडियो लोड होते समय वीडियो की ऊंचाई और चौड़ाई निर्धारित नहीं की जाती है तो क्या होगा? वीडियो लोड करते होते समय वीडियो की ऊंचाई और चौड़ाई निर्धारित ना हो तो होगा क्या? वेज फ्लिकर। क्या होगा? पेज फ्लिकर। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, W Y S I W Y G का अर्थ क्या है? इसका अर्थ है what you see is what you get, what you see is what you get, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वेब पेज में नियंत्रण होते हैं?
किस वेब पेज में नियंत्रण होते हैं जिसके साथ उपयोगकर्ता इंटर इंटरेक्ट कर सकता, उपयोगकर्ता इंटरेक्ट कर सकता है? तो गाइस किसके साथ कर सकता है? डायनेमिक के साथ। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। निम्न एच टी एम एल कोड का आउटपुट क्या होगा? निम्न H T M L code का आउटपुट क्या होगा? तो गाइस आउटपुट जो है वो होगा आपका ऑप्शन बी निम्मी चेन्नई, ठीक है, Nimmi Chennai, option B right answer हो जाएगा। इस तरीके से देखिए टेन चैप्टर आप लोगों के कंप्लीट हो चुके हैं। ग्यारह से लेकर सोलह तक के जो चैप्टर्स है वो मैं लेकर आऊँगा नेक्स्ट वीडियो में। जितने भी कोपा ट्रेड वाले स्टूडेंट्स हैं सभी आप जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, आपके कोपा के जितने भी अन्य जो फ्रेंड्स हैं उन दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर देखिए। हाँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मैंने बताया एक से पाँच चैप्टर तक का जो वीडियो मैंने डाल रखा है उस वीडियो की लिंक जो है वो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस वीडियो को भी आप लोग ज़रूर देखें। तो स्टूडेंट्स फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।